हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हम हाजिर हैं एक और शानदार क्लास के साथ जो कि cits entrance exam 2023 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों आज की क्लास में हम फिर से रीजनिंग के मॉडल पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों हम आज की क्लास में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको हमने इस मॉडल पेपर में शामिल किया है और ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर पर भी आधारित हैं। इनमें से कुछ क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हैं जो आपके cits entrance exam 2021 और 22 में हुए थे। तो दोस्तों अगर आप लोग इस चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको इस चैनल के द्वारा cits 2023 की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जा रही है। चाहे टेक्निकल हो या नॉन टेक्निकल मैथ रीजनिंग की क्लास हो, सारी क्लासेज आपको प्रॉपर तरीके से प्रोवाइड की जा रही हैं। और दोस्तों cits से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी छोटी से छोटी आपको इस चैनल के द्वारा दी जाती है। तो अगर आप लोग नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए दोस्तों हम रीजनिंग के मॉडल पेपर को सॉल्व करते हैं। आज के पहले क्वेश्चन को देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि ओडोमीटर का संबंध माइलेज के लिए है तो कंपास का संबंध किससे होगा? <clears throat> तो दोस्तों इसका सिंपल सा क्वेश्चन का मतलब है कि ओडोमीटर का जिस तरह संबंध होता है माइलेज से, तो ओडोमीटर से क्या मापा जाता है? माइलेज। तो बताइए कंपास के किसके लिए होगा? रफ्तार के लिए, लंबी दूरी पर पैदल चलना, सुई या फिर दिशा। तो दोस्तों जिस प्रकार ओडोमीटर से हम माइलेज मापते हैं उसी प्रकार कंपास से हम लोग दिशा मापते हैं। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, दिशा। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? दिशा। ओडोमीटर से माइलेज मापते हैं तो कंपास से दिशा मापेंगे। <clears throat> बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि मैराथन जिस प्रकार से दौड़ के लिए है, हाइबरनेशन है। तो बताइए मैराथन का संबंध <clears throat> जिस तरह से दौड़ के लिए है, हाइबरनेशन का संबंध किससे होगा? तो दोस्तों मैराथन जैसे क्या होता है, एक लंबी दौड़ की प्रक्रिया है, तो हाइबरनेशन बताइए सर्दी होगा, भालू होगा, सपना होगा, नींद होगा। तो दोस्तों जिस प्रकार से मैराथन दौड़ की एक लंबी प्रक्रिया है, वैसे हाइबरनेशन क्या है, नींद की एक लंबी प्रक्रिया है। गहरी नींद में अगर कोई होता है तो उसे क्या बोलते हैं, उसे जो है हम लोग हाइबरनेशन बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? हाइबरनेशन बोलते हैं। तो दोस्तों जिस प्रकार मैराथन दौड़ की लंबी प्रक्रिया है, हाइबरनेशन एक नींद की लंबी प्रक्रिया है। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका नींद हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि खिड़की को फलक देना, मतलब खिड़की में जिस प्रकार से फलक होता है वो जैसे किताब, वैसे कि जैसे किताब को। तो दोस्तों ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। आप सोच रहे होंगे लैंग्वेज तो हम समझ ही नहीं पा रहे हैं, तो आपको भी एग्जाम में एज इट इज सवाल मिलेंगे ट्रांसलेट किए हुए गूगल से। तो दोस्तों इसीलिए मैंने क्वेश्चन इसी टाइप के आपके लिए उठाए हैं मॉडल पेपर में कि जो भी ट्रांसलेट किया गया गूगल से, क्योंकि आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन मिलेंगे आपको वो ट्रांसलेट किए हुए मिलेंगे। तो <clears throat> खिड़की को जिस प्रकार से फलक देना होता है, मतलब पल्ले होते हैं उसमें फलक होता है, उसी प्रकार किताब को क्या होगा, उपन्यास होगा, कांच होगा, ढकना होगा, पृष्ठ होगा। तो उसी प्रकार दोस्तों किताब का होगा पृष्ठ। क्या होगा? किताब का होगा पृष्ठ। खिड़की में क्या होते हैं, फलक, या फिर कह लीजिए उसके किवाड़ या दरवाजे या फलक कह लीजिए, जो पल्ले होते हैं लगे होते हैं जिससे खिड़की बंद की जाती है, उसी प्रकार किताब में क्या होगा? किताब में होंगे पृष्ठ। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी पृष्ठ हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि जैसे कप का संबंध काफी के लिए है जैसे कटोरी के लिए, मतलब देखिए क्वेश्चन की लैंग्वेज आप समझिए पहले। कप काफी के लिए वैसा ही है जैसा कटोरी के लिए क्या होगा बताइए। तो जिस प्रकार से कप के लिए काफी, कप काफी के लिए है वैसे कटोरी किसके लिए है? व्यंजन के लिए, शोरबा के लिए, चम्मच के लिए, खाना के लिए। तो दोस्तों जिस प्रकार कप काफी के लिए है उसी प्रकार कटोरी आपके शोरबा के लिए है। तब आप समझेंगे शोरबा क्या होता है। शोरबा का मतलब होता है दोस्तों सूप। क्या? सूप। शोरबा का मतलब क्या होता है? सूप। इसीलिए आप इस लैंग्वेज को भी समझिए कि कप काफ़ी के लिए है तो इसे कटोरी के लिए क्या है? कटोरी किसके लिए है? शोरबा के लिए है। तो राइट आंसर आपका क्या होगा? शोरबा। व्यंजन तो आपका थाली में होता है, चम्मच आपका चम्मच ही है, खाना तो खाना है, इससे कोई मतलब नहीं है। तो शोरबा आपका राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रसन्न होने का अर्थ है निराशा होना। मतलब प्रसन्न होने का अर्थ है निराशा होना, तो प्रबुद्ध होने का क्या अर्थ होगा? तो प्रसन्न अर्थ का मतलब निराशा, मतलब कि विपरीत शब्द है। प्रसन्न का मतलब निराशा, मतलब खुशी का दुखी एक तरह समझ लीजिए, मतलब विपरीत शब्द है। प्रसन्न का अर्थ निराशा, तो प्रबुद्ध का अर्थ क्या होगा? अवगत, अज्ञानी, दुखी, सहिष्णु। तो दोस्तों प्रबुद्ध का यहाँ पर जो होगा, जो जिस प्रकार से प्रसन्न का अर्थ निराशा होता है उसी प्रकार प्रबुद्ध का यहाँ अर्थ होगा अज्ञानी। क्या होगा? अज्ञानी। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रसन्न का विलोम है निराशा, तो प्रबुद्ध मतलब बुद्धिमान, तो उसी प्रकार क्या हो जाएगा इसका? अज्ञानी। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यहाँ पर कह रहा है आशावादी जितना प्रसन्न होता है उतना ही निराशावादी भी। तो मतलब जिस प्रकार से आशावादी प्रसन्न होता है तो निराशावादी क्या होगा बताइए? उदास होगा, अर्थ होगा, क्षुद्र होगा, मददगार होगा। दोस्तों आशावादी का संपन्न मत यहाँ पर देखिए समानार्थी है प्रसन्न। अगर आशावादी हैं तो आप प्रसन्न रहेंगे, अगर आप निराशावादी हैं तो क्या रहेंगे? आप उदास रहेंगे। क्या रहेंगे? उदास। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उदास। आपका ऑप्शन नंबर ए क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा, उदास। निराशावादी का क्या संबंध होगा किससे? उदास से। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन जो हम करा रहे हैं ऐसे एज it is आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ऐसी ही लैंग्वेज रहेगी आपकी, जैसा आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कैसे तो मुझे समझने में दिक्कत हो रही है, लेकिन ऐसी ही लैंग्वेज आपको मिलेगी। तो देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अभिनेता के लिए नाटक उसी तरह है जैसे संगीत कार्यक्रम के लिए। तो आप बताइए अभिनेता के लिए नाटक उसी तरह से है तो जैसे संगीत कार्यक्रम के लिए कौन संबंधित होगा? स्वर की क्षमता, संगीतकार, पियानो, टक्कर। तो दोस्तों देखिए नाटक के लिए अभिनेता का संबंध है तो संगीत के लिए किसका संबंध होगा? संगीतकार का होगा। किसका? संगीतकार का। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, संगीतकार। तो अभिनेता के लिए नाटक है तो इसे संगीतकार के लिए क्या है? संगीत, संगीत के लिए क्या है? संगीतकार। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आपका कि कलम कवि के लिए है तो सुई के समान है, मतलब कलम कवि के लिए है तो सुई के समान है, मतलब कि कहने का मतलब ये है जिस प्रकार कलम कवि के लिए है तो सुई किसके समान है या फिर किसके लिए है। क्वेश्चन को समझिए, ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम मिलेंगे, इसीलिए मैं इस तरह के क्वेश्चन उठा के लाया हूँ कि कलम कवि के लिए है तो सुई के समान क्या है, धागा, बटन, सिलाई, दर्जी। तो देखिए दोस्तों, जिस प्रकार कलम से कवि का संबंध है उसी प्रकार से सुई का संबंध किससे होगा, दर्जी से होगा। किससे, दर्जी से। कलम से कवि लिखता है, उसी प्रकार सुई से दर्जी सिलाई करता है। तो संबंध देख लीजिए, कलम कवि से तो सुई सिलाई से, या नहीं धागा, बटन या फिर सिलाई मत कर दीजिएगा। तो कलम का संबंध कवि से है तो सुई का संबंध आपका दर्जी से होगा। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए इसको हम आपको बताते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए S C D T E F U G H, उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है, क्वेश्चन मार्क है आपका, फिर यहाँ पर एक है डब्ल्यू के एल। तो बताना है आपका क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या होगा। सबसे पहले आप कोड लिख लीजिए, एस का क्या होता है उन्नीस होता है, <clears throat> एस का कोड क्या होगा उन्नीस, सी का कोड होगा आपका तीन, डी का होगा चार। फिर आप लिख लीजिए टी, टी का कोड कितना होता है बीस, ई का होता है आपका पाँच, एफ का होता है आपका छः। फिर आप यू का लिख लीजिए, यू का होता है आपका इक्कीस, जी का होता है आपका जो है सात और एच का होता है आपका आठ। तो देखिए दोस्तों सिंपली आप यहाँ पर समझ गए होंगे। देखिए यहाँ पर उन्नीस है, यहाँ पर देखिए तीन चार एक का अंतर, इसमें देखिए पाँच छः एक का अंतर, सात आठ एक का अंतर, लेकिन यहाँ पर देखिए उन्नीस बीस इक्कीस, मतलब एस के बाद क्या आता है टी आता है, टी के बाद क्या आता है यू आता है, तो यू के बाद क्या आएगा, यू के बाद क्या आएगा, यू के बाद वी आएगा और वी के बाद देखिए डब्ल्यू दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे पहले वी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सी डी है, ई एफ है, A B C D E F, देखिए C D E F G H, फिर क्या होगा आई जे, क्या आई जे, फिर यहाँ पर के एल है, ये है, उससे आपको मतलब नहीं। देखिए सिंपली दिया गया, यहाँ पर देखिए एस टी यू, फिर यहाँ पर हो गया वी, फिर यहाँ पर देखिए क्रम से C D E F G H, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आई जे, क्या हो जाएगा आई जे। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा वी आई जे। तो वी आई जे आपके राइट आंसर क्या होगा, आपके ऑप्शन नंबर सी में है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। एक बार और समझिए, <clears throat> देखिए एस का कोड होता है उन्नीस, टी का होता है बीस, यू का होता है इक्कीस। तो देखिए उन्नीस, <clears throat> सॉरी दोस्तों गला बैठ जा रहा है, पता है सुबह सुबह जो है दोस्तों। देखिए एस का मतलब होता है उन्नीस, टी का होता है बीस, तो उन्नीस एक बीस हो गया, फिर इक्कीस होता है तो टी के बाद यू आता है तो इक्कीस हो गया। तो दोस्तों अगर बात करें आगे जो है तो आपका आगे है <clears throat> आगे है दोस्तों सी, तो सी के बाद क्या आता है डी, फिर डी ये दोनों सी डी हो गया, ये फिर क्या हो गया ई एफ हो गया, फिर ये आपका जी एच हो गया। तो वैसे सेम दोस्तों पहले हम एस टी यू के बाद वी आता है वी लिख लेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखिए अगला डब्लू है तो हमने वी लिख लिया। अब ये देखिए यहाँ पर जोड़ा है सी डी का, ई एफ का, जी एच का, तो यहाँ पर क्या होगा आई जे का, तो इसलिए आपका राइट आंसर क्या होगा वी आई जे।
बढ़ते हैं दोस्तों आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और आप लोग जो है अगर चाहें तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करिएगा, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूं दोस्तों, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो मैं बताता हूं। देखिए दोस्तों सबसे पहले हम कोड लिख लेंगे। एफ का कोड क्या होगा, एफ का होता है छः, ए का होता है एक, जी का होता है आपका सात, फिर जी का होता है आपका सात, ए का एक ही है, कोई मतलब नहीं है, एफ का होता है आपका छः दोस्तों। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर देखिए आगे एच है, क्या है दोस्तों, एच है, एच का कोड कितना होगा, एच का कोड होगा आपका आठ, एच के बाद क्या है एक, आई का होता है नौ, फिर उसके बाद देखिए नीचे आई है, आई का होता है नौ, ए का एक, एच का आठ। देखिए सिंपली देखिए दोस्तों अब आपको समझ में आएगा क्या होगा। देखिए छः से क्या हो रहा है दोस्तों, देखिए समझिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ है, देखिए छः है, छः से सात हो गया, सात से आठ हो गया, आठ से नौ हो गया। कहने का मतलब एफ के बाद क्या आता है, जी आता है, जी एफ के बाद क्या आता है, एफ के बाद देखिए जी आता है, जी के बाद एच, एच के बाद आई, आई के बाद अगला नेक्स्ट क्या आएगा, आई के बाद आएगा आपका जे। अब देखिए दोस्तों ए ए हर जगह है तो यहाँ पर भी ए होगा, क्योंकि देखिए तीनों में ए ए ए ए है, तो ए हमने लिख लिया। अब आगे देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर सात है, सात से क्या आया छः हो गया, मतलब माइनस वन हो गया। फिर छः से देखिए क्या हो गया, नौ हो गया, प्लस थ्री हो गया। फिर नौ से क्या हो गया, आठ हो गया, माइनस वन हो गया। अब आठ में प्लस थ्री करेंगे कितना आएगा, ग्यारह, और इधर ग्यारह आपका किसका होता है, के का। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, जे ए के, जे ए के आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा दोस्तों, ए हो जाएगा। लेकिन एक बार मैं आपको और समझाऊंगा। देखिए एफ के बाद क्या आता है, एफ के बाद जी आता है, तो एफ के बाद जी हो गया। यहाँ पर देखिए ए है, फिर ए वैसे है, ए तो देखिए हर जगह आई जी टी लिख दिया गया, जैसा ए है ए लिख दिया गया। अब आपका बनता है एफ और जो पहला और आखिरी तीसरा स्थान है उसमें आपको कोड करना है। एफ है, एफ के बाद जी आता है, जी के बाद एच आता है, एच के बाद आई आता है। अब आई के बाद नेक्स्ट क्या आएगा, जे आएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पहला अक्षर जे हो जाएगा। जे के बाद हर जगह ए है तो यहाँ पर ए लिख लीजिए। जे के बाद क्या लिखेंगे, हर जगह ए है तो ए लिख लीजिए, दो अक्षर हो गए। अब आपको तीसरा कोड करना है। जी के बाद देखिए क्या है, एफ है, तो जी के बाद एफ क्या हुआ, माइनस वन हो गया। फिर एफ के बाद आई है तो प्लस थ्री हो गया। फिर आई के बाद एच है तो माइनस वन हो गया, और एच के बाद फिर करेंगे तो प्लस थ्री, तो आठ में तीन जोड़ेंगे ग्यारह, तो ग्यारह होता है आपका के, तो राइट आंसर आपका जे ए के हो जाएगा दोस्तों। तो ये रहा दोस्तों आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आशा करते हैं आपकी, आपको ये आज की क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको क्लास को लेकर कोई डाउट है, cits entrance exam को लेकर कोई डाउट है, अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो जरूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए दोस्तों, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। तो दोस्तों चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो जरूर एक कमेंट करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।